हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है anuj gs academy channel पर। देखिए दोस्तों, आज हम बात करने वाले इस वीडियो के अंदर आपका B.ED ENTRANCE EXAM के बारे में। अभी देखिएगा लगभग आपके पास एक महीने का समय आपकी तैयारी में, तो आप जो है एक महीने में कैसे तैयारी करके आप फ्री सीट ले सकते हैं और अभी तक आपने जो पढ़ा है, पहले नोट्स बनाए होंगे, उसको कैसे आप रिवाइज करें। इसी के साथ साथ हमारी जो मैराथन क्लास है उसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप पे। इसी के साथ साथ देखिएगा जैसे आपका हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, आपके Hindi है, तो इसके आपके बहुत सारे आपके जो टॉपिक वाइज जो आपके पीडीएफ होंगे वो भी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, तो आप सभी ज्वाइन कर लीजिएगा anuj gs academy Telegram group. अभी बात करेंगे आपका, देखिएगा इसमें बीटीसी के आवेदन जो है आपके ये शुरू होने वाले हैं इसमें, और बहुत सारे कमेंट ये भी थे कि आपका बीएड बेस्ट है या आपका बीटीसी बेस्ट है अगर आप प्राइमरी के लिए जाना चाहते हैं, तो इस पर भी हम डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले बात कर लेते देखिएगा आपका जो है अगर आप B.ED ENTRANCE की तैयारी आप जो है कला वर्ग से करें तो यहाँ पे देखिएगा चक्षु पब्लिकेशन की आपकी स्टडी गाइड बुक है, काफ़ी अच्छी ये गाइड बुक है, आपको इसमें पिछले पाँच वर्षों के प्रीवियस ईयर मिल, मिल जाएंगे और आपको लगभग सत्ताईस सौ इंपॉर्टेंट आपको सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन देखने को मिलेगी। ये आपकी जो पूरी बुक है आपकी ये कला वर्ग के लिए आपकी जो है तैयार की गई, आपको इसमें कला वर्ग के आपके सभी सब्जेक्ट आपको मिलने वाले बहुत ही अच्छे से भैया आपका देखिएगा इसमें Hindi है, रीजनिंग है, जीके आपका, और आपका यहाँ पे देखिएगा सब्जेक्ट ये भी आपको इस बुक के अंदर मिल जाएगा। साथ में आपको इसी के अंदर आपका पिछले वर्ष का जो प्रश्न पत्र है ये भी आपको इसमें मिलेगा। और इस बुक के अंदर जितने भी प्रैक्टिस क्वेश्चन है उन सभी को बहुत ही अच्छे से जो इसमें एक्सप्लेन किया गया है। और इसी के साथ साथ देखिएगा यहाँ पे आपका चक्षु पब्लिकेशन की स्टडी गाइड बुक के साथ साथ जो है इनका देखिएगा प्रैक्टिस सेट भी आते हैं, इसमें आपको बीस पेपर आपको मिलने वाले हैं। और ये आपका स्टडी गाइड बुक और आपको प्रैक्टिस सेट ये आपको किसी भी बुक स्टोर से मिल जाएगा। अगर आप ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन लिंक है, वहां से भी जाके आप इसको भाई ले सकते हैं। भाई देखिएगा यहाँ पे आपका बीटीसी से पहले आपका यहाँ पे बात कर लेते हैं आपका सरकारी कॉलेज के लिए जो है आपको कितने मार्क्स चाहिए इसमें, तो यहाँ पे देख लेते हैं इसमें पिछले वर्ष की बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखिएगा आपका चार सौ नंबर का ये आपका जो पेपर होता है फर्स्ट और आपका सेकंड, तो पिछले वर्ष की बात करें अलग अलग यहाँ पे देखिएगा यूनिवर्सिटी की कॉलेज की, तो यहाँ पे आपका दो सौ बीस नंबर पे आपका दो सौ तीस, दो सौ चालीस, दो सौ पैंतालीस नंबर पे आपको जो है इसमें सरकारी कॉलेज मिला था। लेकिन इस बार देखिएगा थोड़ा सा आवेदन की संख्या ज़्यादा है तो आपका थोड़ा सा मेरिट जो है उसमें बढ़ जाएगा। आप मान के चलिएगा इस बार आपका दो सौ साठ, आपका पैंसठ, आपका यहाँ पे सत्तर नंबर पे आ, आपको जो है इस बार गवर्नमेंट कॉलेज मिलने वाला है। अच्छे से तैयारी करिए और आपके पास एक महीना है, एक महीने में आप बहुत ही अच्छे से आपके जो चारों सब्जेक्ट है उनका रिवीजन कर सकते हैं। और अभी और अभी स्टार्टिंग के जैसे आपका एक महीना है तो पंद्रह से बीस दिन आपका देखिएगा टॉपिक पे भी फोकस करिए आप अलग-अलग जो है आपके जीएस के, रीजनिंग के, Hindi के और अपना जो सब्जेक्ट है और साथ में रिवीजन करिए। लास्ट के जब आपका अंतिम दस दिन बचे केवल और केवल आपका रिवीजन होना चाहिए इसमें।
और कुछ कमेंट देखिए ऐसे भी आए कि देखिएगा यहाँ पे अगर रीजनिंग मान लीजिएगा ज़्यादा ना करे तो क्या इन जो है आपके तीन सब्जेक्ट से फ्री सीट निकल जाएगी? बिल्कुल निकल जाएगी आपकी। लेकिन अगर आप रीजनिंग देखिएगा 10 से 15 दिन अगर आप टॉपिक वाइज फोकस करते तो रीजनिंग के अंदर भी अपना जो स्कोर है 35 से 40 क्वेश्चन आप कर सकते हैं। तो आपको चारों सब्जेक्ट में आपको बेहतर करना होगा अगर आपको फ्री सीट बहुत ही आपका ईजिली लेनी है इसमें। और एक महीने की तैयारी आपकी काफ़ी है, और ऐसा नहीं कि आप एक महीने में आपने पहले कुछ नहीं पढ़ा, ठीक है, एक महीना है और तो आप लगातार पढ़िए। इसके अलावा जो आपने नोट्स बनाए होंगे उसका आप जो है बार बार रिवीजन करिएगा। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ा इसमें डीएलएड यानी कि आपका जो बीटीसी का नया नाम क्या आपका डीएलएड 2022 के जो आपके प्रवेश हो गए ये आपका जुलाई में आपके पूरे हो जाएंगे। रही बात आपकी यहाँ पे आवेदन इसके लिए कब से शुरू होगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके लिए जो आवेदन होगा ये आपका जून में लिया जाएगा और आपका जुलाई में आपकी काउंसलिंग कर प्रवेश प्रक्रिया आपकी पूरी की जाएगी। तो आप मान के चलिएगा आपका 20 जून से आपका ये जो है आपका आवेदन शुरू हो जाएगा भाई। और यहाँ पे देखिए आपके कमेंट ये भी आ सकते हैं कि सर हम हमें जो है बीएड करना है, बीएड का फॉर्म भरा है तो क्या हम आपका बीटीसी का फॉर्म भी भर सकते हैं? बिल्कुल भर सकते हैं। देखिए अगर आपको जाना है प्राइमरी के लिए, आपका प्राइमरी या आपको जूनियर में जाना है तो आपके लिए बीएड भी बेस्ट है, बीटीसी भी बेस्ट है। बीटीसी भी काफ़ी अच्छा रहेगा इसमें। अगर आपका देखिएगा ग्रेजुएशन के अंदर आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अच्छा है तो मेरे हिसाब से आप जो है बीएड करिएगा, क्योंकि आपके पास ऑप्शन बन जाएगा टीजीटी का, इसके अलावा आपका पीजीटी का है। इसी के साथ साथ देखिएगा आपका एलटी ग्रेड टीचर की जो वैकेंसी आती है उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ देखिएगा आपका जो केवीएस के अंदर आपका जो टीजीटी की वैकेंसी आती है उसमें केवल और केवल आपके बीएड वाले अप्लाई करते हैं। रही बात आपकी दिल्ली के अंदर आपका जो भाई पीआरटी है, देखिए प्राइमरी की जो वैकेंसी होती है उसमें आपको बीएड को भी जो है आपका वैलिड कर दिया गया। अब आपको देखना है कि आपको बीएड करना है, आपको डीएलएड करना है। रही बात आपकी फीस की, अगर आप देखिएगा बहुत ही अच्छे से आप मेहनत करके एंट्रेंस निकालते हैं तो आप बीएड जो है फ्री में कर सकते हैं, क्योंकि आपकी तीन से चार हज़ार के अंदर आपकी पूरी हो जाएगी। अगर आपका देखिएगा हाई स्कूल इंटर ग्रेजुएशन में आपका बहुत ही अच्छा ज़्यादा मार्क्स है, यानी कि आपका पिछहत्तर परसेंट अस्सी परसेंट है, तो आपका देखिएगा डीएलएड यानी कि आपका बीटीसी के अंदर फ्री सीट पे आपका एडमिशन हो जाएगा। उसमें भी आपकी नाम मात्र की फीस है आपकी दस से बारह हज़ार में आपकी पूरी ये डीएलएड हो जाएगी, यानी कि आपका बीटीसी हो जाएगी। अगर देखिएगा आपके मार्क्स ज़्यादा अच्छे नहीं है ग्रेजुएशन में तो आप बीएड करिए, बीएड आपके लिए बेस्ट रहेगा, क्योंकि आपका आगे जाके जब टीजीटी या आप एलटी ग्रेड का एग्जाम दोगे उसमें आपकी कोई भी परसेंटेज नहीं मांगी जाएगी, केवल आपकी मेहनत होती है उसमें। रही बात आपकी जॉब की, तो देखिएगा जॉब का ऐसा कुछ मैटर नहीं कि आपका बीटीसी पहले लगेगा या आपका बीएड पहले लगेगा, ठीक है।
रही बात आपकी कि परसेंटेज आपका बीटीसी के अंदर ज़्यादा बनेगी, आपकी बीएड के अंदर ज़्यादा बनेगी, तो भाई आपका जो बीटीसी के अंदर है आपका पिचासी से नब्बे परसेंट तक आराम से आ जाते हैं। लेकिन अब जो है देखिएगा बीएड के अंदर भी आपका अस्सी परसेंट आपका नब्बे परसेंट बिल्कुल आ रहा है। तो आप ऐसा नहीं कि आप बीएड के अंदर अच्छी परसेंटेज नहीं ला सकते, बिल्कुल ला सकते, बस आपकी मेहनत के ऊपर डिपेंड करता है ये। तो ये और देख लीजिएगा, देखिएगा बीटीसी का फॉर्म भरने के लिए आपका जो है ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट होना चाहिए, क्योंकि आपकी ग्रेजुएशन की परसेंटेज भी आपकी जोड़ के एक में जो है आपकी फाइनल मेरिट बनाई जाती है। रही बात आपकी परीक्षा तिथि की, आप सभी को मालूम है आपकी 6 जुलाई है इसमें, ठीक है। एडमिट कार्ड कब तक आएगा, तो ये आपका जो है 25 जून को आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा इसमें, ठीक है। बाकी आपका कोई भी डाउट्स रहा है तो आप कमेंट कर दीजिएगा। और आपके भाई देखिएगा आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, आपका Hindi के आपके जो शॉर्ट नोट्स है आपके डाल दिए जाएगा टेलीग्राम ग्रुप पे। ये आपके जो है 60 से 70 आपके टॉपिक है और ये शॉर्ट नोट्स आपके जो एग्जाम है उसमें बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प करेंगे।